सर कार्यकारिणी की बैठक हो रही है इसके बारे में कुछ जानकारी दे दीजिए हमारे दर्शकों को।
देखिए, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक 10 फरवरी को है होटल मौर्या में। उसके अशोका सभागार का नाम रखा गया है अमर शहीद जगदेव प्रसाद सभागार। क्योंकि जगदेव बाबू का शहादत दिवस और जगदेव बाबू का जन्म शताब्दी दिवस, जो जिस तरह से उनके साथ व्यवहार हुआ था, जिस तरह से उनको सामंतियों ने हत्या किया था, उस संबंध में हम लोग जो शताब्दी वर्ष है, उनके जन्म शताब्दी वर्ष है, उसकी याद में उस सभागार का नाम रखे हैं शहीद जगदेव प्रसाद सभागार। और साथ ही साथ उसमें पूरे देश भर के डेलीगेट्स आएँगे, 26 राज्यों के प्रतिनिधि होंगे, अढ़ाई सौ प्रतिनिधि शामिल होंगे। राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री लालू प्रसाद जी इसकी अध्यक्षता करेंगे। इसमें नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव सहित पूरे देश भर के डेलीगेट्स शामिल होंगे और उसमें फैसला होगा पार्टी संगठन की मजबूती के संबंध में, पार्टी के चुनाव के संबंध में, पार्टी का जो चुनावी प्रक्रिया है निचली इकाई से लेकर के राष्ट्रीय अध्यक्ष तक का, उसके तिथि का निर्धारण किया जाएगा। और साथ ही साथ जो राष्ट्रीय चुनाव पदाधिकारी और प्रदेश के चुनाव पदाधिकारी, जिला और प्रखंड और पंचायत स्तर के चुनाव पदाधिकारी है।
घर जाके सर सिग्नेचर अभियान निकाल रही है मगर सर उनके साथी जो बीजेपी में हैं केंद्र में उनसे आवाज़ क्यों नहीं उठाती हैं?
देखिए, नीतीश कुमार जी की सरकार पूरी तरह से बेशर्मी पर उतर गई है, सिर्फ कुर्सी बचाने की कवायद में लगे हुए हैं। नीतीश जी ने बहुत पहले कहा था कि जो विशेष राज्य का दर्जा देगा या विशेष पैकेज देगा, हम उसके साथ बिहार की राजनीति करेंगे।
आप लोगों का तो मांग सर शुरू हो रहा है।
नीतीश जी अब तो स्पष्ट रूप से भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने कह दिया कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा। केंद्रीय मंत्री ने पार्लियामेंट में कह दिया कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा। फिर भी आप किसके लिए, आप किसके माध्यम से हस्ताक्षर अभियान का राजनीति नौटंकी कर रहे हैं? अब हस्ताक्षर अभियान की आवश्यकता नहीं है, अब फैसला लेने की आवश्यकता है। अगर आप में तनिक भी अपने सम्मान का ख्याल होगा और तनिक भी अपनी बातों का ख्याल होगा तो आप अपने फैसले पर पुनर्विचार करें। चूँकि अब भारतीय जनता पार्टी बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं देने जा रही है, तो आप भारतीय जनता पार्टी के साथ क्यों बने हुए हैं, ये स्पष्ट कीजिए। क्या कोई फाइल दिखा दिया गया है जिस कारण आप उनके साथ बने हुए हैं, या आप कुर्सी के लालच में उनके साथ बने हुए हैं, अपना राजनीतिक स्वार्थ साधने के लिए विचारों का परित्याग करके कहीं ना कहीं राजनीति में अब आप पिटे हुए मोहरा हैं, अब पिटे हुए मोहरा का इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी कर रही है। अब ये ज़्यादा दिनों तक चलने वाला नहीं है।
Thank you.